नमस्कार दोस्तों, आजम खां को लेकर कोई भी मामला Yogi Adityanath के सामने आ जाए, उस पर साइन होने में देर नहीं लगती है। आजम खां इस समय जेल में है। फर्जी जन्मान, जन्म प्रमाण पत्र अपने बेटे का बनवाने के आरोप में पति, पत्नी, बेटा तीनों जेल में है। आजम खां को एक तरीके से Yogi Adityanath ने तबाह बर्बाद कर दिया है। इसमें कोई इलीगल पहलू नहीं नजर आता। आजम खां किसी भी मामले को कोर्ट में चैलेंज करने की स्थिति में नजर नहीं आते, क्योंकि जो भी उन्होंने काम किए हैं वो सारे दाएं बाएं से किए गए हैं। सरकारी रुतबे का, रसूख का इस्तेमाल करके उन्होंने सारे काम किए थे। एक मौलाना जौहर ट्रस्ट बना दी थी उन्होंने, उसके नाम पर Jauhar University Rampur में बनाने लगे, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी बनाई गई। और सबसे मेन बात यह है कि मुलायम सिंह यादव के समय इसको सारी ज़मीनें अलॉट की गई और उसके बाद 2007 से 2012 तक मायावती की सरकार उत्तर प्रदेश में रही, लेकिन उन्होंने भी इसके प्रति सॉफ्ट रवैया रखा, कोई आपत्ति नहीं की। फिर उसके बाद अखिलेश यादव आ गए 2012 में, फिर तो और भी फल फूल गया सारा जितना भी कारोबार था। Jauhar University के नाम पर और भी ज़मीनें ले ली गई, उसका विस्तार कर दिया गया, किसानों से जबरन पट्टे लिखवा लिए गए, बहुत कुछ किया आजम खां ने, लेकिन सब लोग देखते रहे। लगभग 2006 से लेकर और 2017 तक 11 साल तक आजम खां ने Rampur में Jauhar University के नाम पर अपना पूरा खेल किया और वहां से अपनी राजनीति भी करते थे। हज यात्रियों को भी बाहर भेजा जाता था और तमाम तरह के ऐसे काम जिनके लिए वो जमीन नहीं उनको दी गई थी, वो सब वहां से हो रहे थे। और उसके बाद Yogi Adityanath की सरकार बनती है 2017 में और फिर सारी उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। आजम खां साहब को अपना लोकसभा चुनाव जेल में रहते रहते लड़ना पड़ता है, विधानसभा चुनाव जेल में रहते रहते लड़ना पड़ता है। बहुत खराब स्थिति में आजम खां पहुंच गए हैं। और जो चीजें सामने आई हैं दोस्तों, उन्हें जानने के बाद तो ऐसा भी नजर आता है कि यार कहीं उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर नाम की कोई चीज थी भी या नहीं 2017 से पहले। इसके लिए मैं मायावती को भी इसलिए पूरा दोषी ठहराता हूं, क्योंकि जब उनकी सरकार आई तो उन्होंने भी नहीं देखा। 2007 से और 2012 के बीच में भी यहां पर काम चलता रहा Rampur में। आजम खां की जो नवाबी थी, उनकी जो बादशाहत थी, वो यहाँ पर चलती रही और उनकी जो Jauhar University है, उसने इतना बड़ा स्वरूप धारण कर लिया कि सारे कानून ताक पर रख दिए गए। लेकिन मायावती की आँखें बंद रही। Yogi Adityanath ने फिर अपनी तीसरी आँख खोली और उसके बाद ये सब कुछ होता हुआ नजर आ रहा है। अभी देखिए एक रिसेंट एक फैसला हुआ है। मंगलवार को लखनऊ में एक बड़ा फैसला लिया गया है। एक जमीन दी गई थी Rampur जिले में, मुर्तजा उच्चतर माध्यमिक विद्यालय है, उसकी जमीन इकतालीस हजार एक सौ इक्यासी वर्ग फीट की जमीन दो हजार छह में, सितंबर 2006 और फरवरी 2007 में दो सरकारी आदेशों पर मुलायम सिंह यादव उस समय चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने मौलाना अली जौहर ट्रस्ट को दी थी ये जमीनें। और इसलिए दी गई थी कि आप जौहर अली ट्रस्ट जो बना रहे हैं उसमें आपको एजुकेशनल संस्थान बनाने हैं, स्कूल कॉलेजेस खोलने हैं, यूनिवर्सिटी बनानी है, तो इसलिए आपको जमीन दी जा रही है। तीस साल के लिए ये जमीन मिली सौ रुपये प्रति माह की कीमत पर। समझ सकते हैं जिसे कहते हैं ना कि कौड़ियों से भी कम दामों पर। जलवा था, आजम खां मंत्री थे, दबंग मंत्री थे, मुलायम सिंह यादव की सरकार में शहरी विकास मंत्री थे, कौन उन्हें रोक सकता था। और उसके बाद मुलायम सिंह यादव को तो मुसलमानों के वोट चाहिए थे और उनका मानना था कि आजम खां जब तक मेरी पार्टी में है मुसलमान मुझसे कहीं नहीं जाएंगे। खैर ये जमीन दे दी गई और वहां पर हुआ क्या, वहां पर पार्टी का दफ्तर खोल दिया गया, राजनीति वहां से की जा रही थी। आजम खां की सारी रियासत, सियासत, उनकी विरासत सब कुछ Jauhar University में केंद्रित हो गई थी। वहीं से उनका साम्राज्य चलने लगा था। आप सब जानते हैं कि आकाश सक्सेना जो इस समय Rampur के विधायक हैं बीजेपी के, उन्होंने किस तरीके से एक लंबी लड़ाई आजम खां के खिलाफ लड़ी, एक वो विसल ब्लोअर बने और उन्होंने सरकार के सामने ये चीजें रखी कि भाई यहाँ किस किस तरह के कारनामे हो रहे हैं। Yogi Adityanath की सरकार बनी तो उन्होंने एक कमेटी बनाई। खासतौर से ये जो इकतालीस हजार एक सौ इक्यासी वर्ग फीट की जो जमीन दी गई थी मौलाना, ये जो मुर्तजा उच्चतर माध्यमिक विद्यालय की जमीन जो जौहर ट्रस्ट को दी गई थी, इसके बारे में वहां Rampur के डीएम के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई और उसमें चार अफसरों की एक कमेटी थी। उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी, उन्होंने बताया कि साहब ये बिल्कुल गलत है, यहाँ पर कोई भी एजुकेशनल वर्क नहीं हो रहा है। इवन ये जो बिल्डिंग दी गई थी इसमें जो डीआईओएस होते हैं, जिला विद्यालय निरीक्षक और बेसिक शिक्षा अधिकारी, उनके दफ्तर भी वहीं से संचालित हो रहे थे। तो ये स्थिति थी। इसके बाद कल एक फैसला लिया गया और Yogi Adityanath की सरकार ने कैबिनेट में कल ये फैसला लिया और इस फैसले के बाद ये तय किया गया कि जो इनकी ट्रस्ट को जो लीज पर ज़मीन दी गई थी, स्कूल की ज़मीन, वो वापस ली जाएगी। हालांकि इसे लेकर अखिलेश यादव जो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने आलोचना की और उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार बनने पर स्कूल, कॉलेज और अस्पतालों के लिए मुफ्त ज़मीनें हम उपलब्ध करवाएंगे। और मुफ्त में तो करवाई थी भाई आपने, लेकिन आजम खां को उपलब्ध आपने करवाई थी। और अब हकीकत बात यह है कि आजम खां किसी भी स्थिति में बचते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। भूमाफिया उन्हें घोषित किया जा सकता है, जमीन कब्जाने के आरोप उन पर लगाए जा चुके हैं।
27 किसानों की जमीन कब्जाने के मुकदमे कोर्ट में उनके खिलाफ चल रहे हैं और गलत तरीके से हथियाई गई जमीन और सरकारी धन के दुरुपयोग के आरोप में भी उनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है। यूनिवर्सिटी की जमीन, जौहर शोध संस्थान, इन सब की जमीनें सपा कार्यालय और आरपीएस के हाथ से सब निकल चुके हैं। 1400 बीघे में से महज 12.5 एकड़ ही बची है जो उस ट्रस्ट की जमीन है जो लीगल थी। इसके बारे में बहुत लंबी चौड़ी इनकी कारनामों की एक लिस्ट है जो मैं चाहूँगा तो आपको एक घंटे का वीडियो बन जाएगा। लेकिन Yogi Adityanath की सरकार का जो ये नया फैसला है, इससे ये साबित हो जाता है कि Yogi Adityanath से पहले न सिर्फ मुलायम सिंह यादव की और अखिलेश यादव की सरकार, बल्कि मायावती की सरकार ने भी इन पर उंगली नहीं उठाई। और 2019 में जो तत्कालीन डीएम थे उन्होंने इसकी रिपोर्ट भेजी गई थी और अखबारों में खबरें छपी हुई हैं कि Rampur में आजम खां की देखरेख में यहाँ पर एक समाजवादी पार्टी का कार्यालय भी बना दिया गया था, जिसे दार, दार दारुल अवाम के नाम से एक बिल्डिंग बनी हुई थी, उसमें वहाँ से समाजवादी पार्टी का कार्यालय संचालित किया जा सकता किया जा रहा था। तो ये सब चीज़ें हैं। अब चैलेंज तो सबसे बड़ा सरकार के सामने ये है कि वहाँ पर कुछ शैक्षणिक संस्थानें भी हैं, वहाँ पर बच्चे भी पढ़ते हैं, उनके भविष्य का क्या होगा, सरकार को वो सब चीज़ें सोचनी होगी। लेकिन वास्तव में आजम खां ने ये दिखा दिया, जैसे हमने फिल्मों में देखा है, एक डॉन होता है और सारा साम्राज्य उसका हुआ करता है, कोई उसके खिलाफ नहीं बोल सकता, कोई नेता नहीं बोल सकता, कोई अफसर नहीं बोल सकता। कुछ उसी ही तरह के डॉन की भूमिका में, भूमाफिया की भूमिका में आजम खां नजर आते हैं। अब आजम खां इसमें विक्टिम कार्ड प्ले करने लगे कि साहब मैं तो मुसलमान हूँ इसलिए मुझे परेशान किया जा रहा है। सबूत हैं उनके खिलाफ। अपने बेटे अब्दुल्ला आजम को चुनाव लड़वाने के लिए जानबूझकर कम उम्र का, 25 साल कभी नहीं हुआ था उमर अब्दुल्ला, उसको चुनाव, सॉरी अब्दुल्ला आजम 25 साल का भी नहीं हुआ था और उसको चुनाव लड़वा दिया गया और बाद में फर्जी निकले, जो उसका असली पासपोर्ट है, दो दो पासपोर्ट, दो दो डेट ऑफ बर्थ के आधार पर। ये सब कारनामे आजम खां के थे। तो आजम खां को लेकर वैसे तो मैंने एक पूरी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप उसको भी देख सकते हैं। लेकिन आजम खां के लेकर जो खास तौर से उत्तर प्रदेश में Yogi Adityanath की सरकार जो इस समय फैसले ले रही है और जिसने पिछले दिनों कुछ डिसीजंस लिए हैं, उन्हें देखने के बाद और उनकी डिटेल्स सामने के बाद, सामने आने के बाद तो ऐसा ही नज़र आ रहा है कि यार यहाँ तो बिल्कुल जंगल राज हो गया था। जिस मर्जी ज़मीन पे आजम खां साहब ने उंगली रख दी वही उनको अलॉट कर दी गई और इसमें मायावती भी मूक दर्शक बनी रही। आज मायावती मुसलमानों के वोट लेने के लिए कुछ भी कर सकती हैं। हो सकता है कि उस समय भी उनके मन में सॉफ्ट कॉर्नर रहा हो आजम खां के लिए कि भाई मुसलमान हैं, इनके पंगे को अगर मैं इनकी जो जौहर ट्रस्ट है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करूंगी तो मुसलमान मुझे वोट नहीं देंगे। और यही डर है जिसकी वजह से आजम खां का जो साम्राज्य है वो जीरो से हजार लाख करोड़ तक पहुंच गया। इस मामले पर मेरी नज़र लगातार बनी रहती है, आगे भी बनी रहेगी। और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का Bell Icon जरूर प्रेस कर लें और जुड़े रहें मेरे साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।